आइए दोस्तों, कोरोना वायरस को लेकर आज दिन भर की तमाम बड़ी खबरें और अपडेट्स पर नजर डालते हैं। डेटा जानते हैं कोरोना के आज के और कुछ और खबरें भी हैं, सरकार की तरफ से अपडेट भी हैं। पहली खबर आप देख सकते हैं, भारत में उतार पर है कोरोना, दो महीने बाद सात लाख से भी कम हो चुके हैं एक्टिव केस। एग्जैक्ट डेटा क्या चल रहा है मैं आपको थोड़ा आगे बताऊंगा, लेकिन दोस्तों एक राहत भरी बात यह है कि भारत में जो एक्टिव केस की संख्या है ना वो सात लाख से भी कम हो चुकी है। It mean recovery rate काफी अच्छा चल रहा है, राइट। और इसी बीच अब लगता है दोस्तों कि कोरोना वायरस का प्रभाव धीरे धीरे कम होता जा रहा है, लेकिन हम सबको मिलकर क्या करना पता है, लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करनी है, कोविड प्रोटोकॉल को फॉलो करना, मास्क लगाना, सोशल डिस्टेंसिंग अभी भी बनाए रखना, ठीक है ना, ताकि कोरोना वापस फिर से ना बढ़े। चलिए साथ ही अगला अपडेट देख सकते हैं कि दुनिया को अगले बीस साल तक रहेगी कोरोना के टीके की जरूरत। ये कहना है पूनावाला की तरफ से। पूनावाला कौन आप जानते होंगे, नहीं तो मैं आपको बता दूं, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो है ना एस आई आई, उसके मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं, सी ई ओ हैं अदर पूनावाला। उन्होंने कहा दोस्तों कि अगर आप ये सोच रहे हैं कि कोरोना का असर इस धरती से कुछ महीनों में खत्म हो जाएगा तो बिल्कुल गलत है, आपको आपकी सोच बदलनी पड़ सकती है, क्योंकि दुनिया की सबसे बड़ी टीका निर्माता कंपनी सीरम इंस्टीट्यूट के सी ई ओ अदर पूनावाला का कहना है कि दुनिया में अगले बीस साल तक कोरोना का संक्रमण होता रहेगा और तब तक कोविड नाइनटीन के टीके की जरूरत रहेगी। शुक्र रहेगा भगवान का दोस्तों, जल्द से जल्द कोरोना का टीका आए ताकि मानव जाति के लिए बेहतर होगा, ये हम सभी की यही प्रे है। और साथ ही कोरोना को लेकर अगली खबर देखिए, भारत में सौ भारतीय वॉलंटियर्स पर टेस्ट होगी रूसी वैक्सीन स्पुतनिक वी। देश में कोरोना का कुल पॉजिटिव रेट सात दशमलव एक कुछ प्रतिशत चल रहा और रूस ने जो हाल ही में दोस्तों कोविड नाइनटीन के प्रति एक वैक्सीन रजिस्टर करवाई थी ना, जिसका नाम था स्पुतनिक वी करके, ये वैक्सीन भारत में भी टेस्ट की जाएगी। भारत के सौ वॉलंटियर्स पर टेस्ट की जाएगी। ये जानकारी गुरुवार को यानी कल ये डी सी जी आई ने खुद दी है। डी सी जी आई ने इसी के साथ ही डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज को टेस्ट करने के लिए भी मंजूरी दे दी है। हालांकि टेस्ट किस दिन और किस वक्त होंगे ये कंपनी तय करेगी। इस बीच मैं आपको बता दूं, भारत में कोरोना का कुल पॉजिटिविटी रेट सात दशमलव आठ एक प्रतिशत चल रहा है, यानी कि पॉजिटिव रेट काफी कम चल रहा है, रिकवरी रेट काफी बढ़ रहा है और ये अच्छी बात भी है भारत के लिए, है ना। भारत में एग्जैक्ट डेटा की बात करें तो जैसा कि मैंने आपको बताया एक्टिव केस की संख्या तो सात लाख से घटकर कम हो चुकी है। अपडेट आप देख सकते हैं, पिछले चौबीस घंटों में चौवन हजार ही नए मरीज देखे गए, वहीं चौहत्तर हजार से ज्यादा मरीज ठीक भी हुए हैं। जी हाँ, मैं आपको बता दूं एग्जैक्ट डेटा क्या है भारत का, तो स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी आंकड़ों के मुताबिक कुल संक्रमित केस की संख्या सतहत्तर लाख इकसठ हजार से भी ज्यादा हो चुकी है, जिसमें से छह लाख पिचानवे हजार एक्टिव केस चल रहे हैं, यानी कि सक्रिय हैं, जबकि दोस्तों उनसत्तर लाख अड़तालीस हजार से ज्यादा लोग ठीक भी हो चुके हैं इस वायरस के चलते, है ना। वहीं इस वायरस के कारण मरने वालों की कुल संख्या का आंकड़ा एक लाख सत्रह हजार तीन सौ छह पहुंच चुका है। तो ये तो रहा कोरोना का ताजा अपडेट आंकड़ा। और इसी बीच कोरोना को लेकर अगली खबर देख सकते हैं, कोरोना काल में भी लैप्स नहीं होगा विधायकों का यात्रा भत्ता, सरकार जुटी कवायद में। खबर है दोस्तों राजस्थान राज्य की, राजस्थान के विधायकों का यात्रा भत्ता कोरोना काल में भी लैप्स नहीं होगा। विधायकों को वित्तीय वर्ष के लिए जारी किया गया यात्रा भत्ता यानी कि ट्रेवल अलाउंस लैप्स ना हो, इसके लिए सरकार ने कवायद तेज कर दिया। बाकी बीच में कुछ आपको पता होगा खबरें आई थी कि विधायकों का भी एक महीने का एक वेतन और सरकारी कर्मचारियों का भी एक महीने का एक वेतन कई राज्यों में काटा गया था कोरोना के चलते, तो वो कुछ सिस्टम अब राजस्थान में नहीं होगा। राजस्थान सरकार इस तरह का प्रयास कर रही है, ठीक है ना। अगला अपडेट आप देख सकते हैं, यू एस प्रेसिडेंट इलेक्शन को लेकर अपडेट है दोस्तों की कोरोना हवा और हिटलर ट्रंप और बाइडेन के बीच आखिरी डिबेट में खूब हुई नोकझोंक। आपको बता दूं कोरोना महामारी के बीच अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव के लिए शुक्रवार को डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडेन के बीच आखिरी प्रेसिडेंशियल डिबेट हुई। यह बहस नेशविल के बेलमोंट विश्वविद्यालय में आयोजित की गई। आखिरी प्रेसिडेंशियल डिबेट में कोरोना माहौल के बीच डोनाल्ड ट्रंप और बाइडेन में जो कोरोना वायरस, हिटलर, कोरोना की वैक्सीन, दूषित हो रही वैश्विक हवा समेत कई मुद्दों पर बहस भी हुई। इस दौरान दोनों प्रतिद्वंदी कई मुद्दों पर भिड़ गए और ऐसे में दोस्तों कोरोना को लेकर ये माहौल चल रहा है यू एस में। चलिए साथ ही अगला अपडेट देख सकते हैं, राजस्थान राज्य को लेकर ही खबर है दोस्तों की कोरोना से रोडवेज की माली हालत हुई है और पतली, लगा चार सौ छब्बीस करोड़ रुपए का अतिरिक्त फटका। राजस्थान का जो रोडवेज डिपार्टमेंट है दोस्तों उसने कोरोना के चलते बहुत घाटा खाया है और राजस्थान का ही नहीं दोस्तों देश भर के कई राज्यों में परिवहन विभाग ऑलरेडी प्रभावित हुआ है। इससे रेलवे डिपार्टमेंट को भी कई घाटा हुआ क्योंकि ट्रेनें कई सारी लॉकडाउन के चलते बंद रही वगैरह वगैरह। तो कोरोना ने कुल मिलाकर के सारे इन्वायरमेंट की जो इंडस्ट्री की जो भारत की जितनी भी अलग अलग कैटेगरीज हैं, इंडिया के ही नहीं दोस्तों दुनिया भर के देशों की अलग अलग जितनी भी इंडस्ट्री की कैटेगरीज हैं उन सभी को प्रभावित किया कोरोना ने और इसके चलते वैश्विक अर्थव्यवस्था तो घटी ही है, साथ में अलग अलग देशों की भारत की भी अर्थव्यवस्था में गिरावट देखी गई। और सरकार देखते हैं अब आगे और एक राहत पैकेज भी ला सकते हैं, इस तरह की भी मीडिया रिपोर्ट चल रही है और आखिर क्या अपडेट आता है मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल खबर देखिए आप, मुख्यमंत्री जो कि मध्य प्रदेश के शिवराज सिंह हैं उन्होंने बोला कि दोस्तों कोरोना की वैक्सीन पूरे राज्य में फ्री लगाई जाएगी। मध्य प्रदेश राज्य में लोगों को पहले तो उन्होंने कहा था कि गरीबों को कोरोना वैक्सीन फ्री में मिलेगी, ठीक है ना। अब वो कह रहे हैं कि मध्य प्रदेश के हर एक प्रदेशवासी को कोरोना वैक्सीन बिल्कुल फ्री में दी जाएगी, क्योंकि अभी चुनाव का माहौल चल रहा है आपको पता होगा, और चुनाव में चुपड़ी चुपड़ी बातें या वादे करना ये तो राजनेताओं को आवश्यक होता है। तो मैं ये नहीं कह रहा हूं दोस्तों कि गलत है या सही है, ये तो आप पे डिपेंड करता है और किस राजनेता को आपको वोट देना चाहिए ये आप ही डिसाइड करें। पर्टिकुलर मैं आपको किसी राजनीतिक पार्टी के संदर्भ में या विदर्भ में कुछ नहीं कहने वाला हूं। आप अपने स्वयं विवेक से स्वयं निर्णय से लिए, कांग्रेस को देना या भाजपा को देना, जो कुछ भी आपके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी मैं आपको सजेस्ट करूंगा तो आप ये कहोगे यार dls bhai तुम फलाना टीम का पार्टी से हो, उस राजनीतिक पार्टी की तारीफ करते हो वगैरह वगैरह। तो कुल मिलाकर के भारत के माननीय प्रधानमंत्री NARENDRA MODI जी जो हैं वो देश में क्या कर रहे हैं, लॉकडाउन वगैरह कोरोना के माहौल में क्या कुछ कर रहे हैं, उसके बाद दूसरे जो प्रधानमंत्री रहे वो क्या किए, टीम का पूरा कुल मिलाकर के आपको डिसाइड करना कि कौन पीएम बेस्ट था और किसको आपको आगे फ्यूचर में भी भविष्य में भी वोट देकर जिताना चाहिए, ठीक है ना। ओके, इसी कड़ी में आज दिन भर की तमाम बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, कोरोना के अपडेट्स का वीडियो यहीं फिनिश होता है। आप मुझे कमेंट करके बताइए अभी का अभी कि आप कौन से राज्य में रहते हैं, ताकि पर्टिकुलर मैं आपके राज्य सरकार की तरफ से आने वाली सरकारी स्कीमों के बारे में भी जानकारी पहुंचा पाऊंगा। इस वीडियो को लाइक करना, ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी करना। और हाँ, अगर आप DLS news चैनल पर पहली बार आए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबा देना, ताकि आपको रोजाना के ताजा अपडेट्स तुरंत आपके मोबाइल पर मिलते रहेंगे। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।